जहाँ पूरे भारत में हॉकी के गोलकीपर पीआर श्रीजेश का जश्न मनाया जाता है, जिन्होंने देश की दीवार होने का उपनाम अर्जित किया है। उनके पिता को इस बात की विशद याद है कि कैसे ओलंपियन कांस्य पदक विजेता ने हॉकी में प्रवेश किया। उनके पिता याद करते हैं कि कैसे मामूली कृषि निर्भर परिवार को हॉकी गोलकीपर की किट के खर्चों को पूरा करने के लिए कुछ त्याग करना पड़ा, जिसकी युवा श्रीजेश को आवश्यकता थी। यह सब 1990 के दशक में हुआ था, जब श्रीजेश ने सातवीं कक्षा में होने तक स्प्रिंटिंग और वॉलीबॉल सहित जिला स्तर के खेल आयोजनों में उत्कृष्ट प्रदर्शन किया था। इसके बाद उनके झुकाव और खेलों में प्रभावशाली प्रदर्शन ने उन्हें तिरुवनंतपुरम के जीवी राजा स्पोर्ट्स स्कूल में जाने में मदद की। अपने नए स्कूल में खेल पर विशेष ध्यान देते हुए किशोर लड़के ने विभिन्न खेलों में हाथ आजमाया। उन्होंने जितने भी खेलों की कोशिश की, उनमें से वह हॉकी के गोलकीपर के रूप में सबसे उपयुक्त थे। हालाँकि यह एक खेल और एक स्थिति थी जिसके लिए काफ़ी मात्रा में उपकरण और किट की आवश्यकता होती थी। श्रीजेश के पिता रविंद्रन ने युवक को प्रोत्साहित करने के लिए खुशी खुशी अपनी गाय को Hockey Kit के लिए पैसे निकालने के लिए बेच दिया। चारों ओर से आने वाले उत्सवों, प्यार और शुभकामनाओं को स्वीकार करते हुए रविंद्रन कहते हैं कि यह भगवान की कृपा है जो उनके परिवार को जीवन में आगे ले जा रही है। गौरतलब है कि श्रीजेश ने अपनी पदक जीत एक ट्वीट के ज़रिए अपने पिता को समर्पित की थी और अब हम जानते हैं क्यों।